नमस्कार दोस्तों, आज सैटरडे है और छुट्टी का दिन है तो आज हम कुछ एक स्ट्रेटजी देखने की कोशिश करेंगे। आज की तारीख जो है 26 जून 2021 है। तो पहले आइए समझते हैं वाइट बोर्ड पर कि कैमरिला पिवट्स की किस स्ट्रैटेजी की हम बात करना चाहते हैं आज। पहली बात, जो लोग भी कैमरिला पिवट से वाकिफ नहीं हैं वो इसको गूगल कर सकते हैं। कैमरिला पिवट्स में चार लेवल्स होते हैं मेनली। लेवल्स तो इससे ज़्यादा हैं, बट मेनली चार लेवल्स हैं। इनको आप कह सकते हैं S four, S three, R three और आर फोर. ठीक है, कैमरिला पिवट्स जो है मेरे हिसाब से आ, किसी हद तक नॉर्मल फ्लोर पिवट से बेहतर हैं। तो इनमें आज स्ट्रैटेजी ये है कि अगर मान लीजिए कोई भी इंस्ट्रूमेंट है, निफ्टी, bank nifty, कोई स्टॉक भी है और वो सुबह सुबह आर फोर क्रॉस कर जाता है, इसका मतलब ये है कि इसमें बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है और फिर आप वेट करते हैं कि यहाँ पे किसी टाइप का पुल बैक हो आर थ्री तक और फिर ये वापस आपको एक अपसाइड दिखाए। अब पुल बैक जो है वापस आर फोर तक भी आ सकता है, लेकिन उस केस में आपका रिस्क रिवॉर्ड बहुत बेहतर नहीं होगा। तो अगर आर थ्री तक पुल बैक होता है और रिवर्स यहाँ से करता है तो यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस लग सकता है और एक आर फाइव लेवल का आप टारगेट रख सकते हैं जो कि डबल है आर थ्री और आर फोर के डिस्टेंस से। सिमिलरली अगर आप एस फोर ब्रेक करते हैं और वापस एस थ्री तक आते हैं तो यहाँ से आपको एक शॉर्ट ट्रेड मिल सकता है। ये यहाँ शॉर्ट करने से कहीं ज़्यादा बेहतर है क्योंकि अगेन आपको रिस्क रिवॉर्ड बेटर मिल रहा है। तो ये तो है ट्रेड नंबर वन जो कि है ब्रेकआउट ट्रेडिंग।
दूसरा ट्रेड जो यहाँ पॉसिबल है वो है रिवर्सल ट्रेड। उसके लिए आर फोर एस फोर जो है ब्रेकआउट लेवल होते हैं और R three S three reversal level होते हैं। तो अगर कोई इंस्ट्रूमेंट ये एस थ्री के नीचे जाए और वापस इसके ऊपर बंद होना शुरू हो जाए तो यहाँ से आप एक मीन रिवर्जन ट्रेड खेल सकते हैं। अगेन आर थ्री के ऊपर जाए और वहाँ से रिवर्सल करे और एक lower high lower low formation बनाए तो यहाँ भी आप एक मीन रिवर्जन ट्रेड ले सकते हैं। तो इस तरह से ये दो ट्रेड पॉसिबल हैं। अगर आप इन दोनों लेवल्स के बीच में ही ट्रेड करें तो कोई ट्रेड पॉसिबल नहीं है। अभी इसके हम एग्जाम्पल देखेंगे और आप भी अपने एंड पे इसकी बैक टेस्टिंग करें और तब इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि इस पे कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है। तो आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं जो हाल ही के दो तीन दिनों में हुए हैं और बहुत बड़े अच्छे एग्जाम्पल हैं क्योंकि वो इस चीज़ को इलस्ट्रेट करते हैं। तो ये है bank nifty का चार्ट। तो इसमें देखते हैं कि फ्राइडे जो कि 25 जून था उस दिन क्या हुआ। मेरे पास यहाँ पे ये स्प्रेडशीट है जहाँ पे कैमरिला पिवट्स जो हैं ये हरे और लाल में कैमरिला पिवट आपको नजर आ रहे हैं। तो 25 जून के लिए हमारे पास जो एस फोर लेवल था वो था पैंतीस हजार दो। ये स्प्रेडशीट मैंने सिंपली फॉर्मूलाज डाल के बनाई हुई है, तो हर रोज मेरे पास कल के लिए कैमरिला लेवल्स आ जाते हैं। ये स्प्रेडशीट अगर आप हमारे दफ्तर में व्हाट्सएप करें तो वहाँ से भी आपको प्रोवाइड हो सकती है। अगर आप अपना कोई ईमेल वगैरह दे दें, उसका ईमेल एड्रेस है ashwani underscore Gujral at yahoo dot com. Meanwhile ये अच्छा मौका है कि मैं आपको <coughs> ये बताऊँ कि हमारी सर्विसेज हैं कुछ जो कि मेंबरशिप सर्विसेज हैं और ज्वाइन बटन के थ्रू अवेलेबल हैं, तो उसके लिए भी आप ऑप्ट कर सकते हैं और वहाँ पे इस तरह की मेथडोलॉजीज यूज करके कॉल्स दी जाती हैं।
तो फ्राइडे को पैंतीस हज़ार दो जो था, वो था आपका आर फोर. तो आप देखेंगे कि इनिशियली ही आप जो है पैंतीस हज़ार दो के ऊपर चले गए। इस बार का हाई जो था वो पैंतीस हज़ार सैंतीस था। उसके बाद आप ऊपर गए और फिर वापस नीचे आए। ठीक है, तो इस आर फोर के ऊपर ट्रेड करने के बाद आपने एक करेक्शन दिया और करेक्शन जो था वो अगर आप ये वाला जोन देखें तो चौंतीस नौ सौ सत्तर था यहाँ कहीं पे। तो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि आपने डिप का इंतजार किया और यहाँ पे आपका आर थ्री था चौंतीस नौ सौ चौदह, तो आप बहुत नज़दीक इस लेवल का पर आए और यहाँ पे अगर आप बाय ट्रेड लेते और ये आर थ्री के नीचे स्टॉप रखते तो आपको इस तरह की बहुत बढ़िया रैली मिलती। इनिशियल इंडिकेशन आपको मिल गया जब ये चीज आर फोर के ऊपर जानी शुरू हुई। सिमिलरली उससे पहले एक्सपायरी का दिन था, एक्सपायरी वाले दिन भी आपका जो आर फोर था वो था चौंतीस सात सौ पिचानवे। यहाँ पर पहली बार का हाई जो बना है वो है चौंतीस सात सौ बाईस। ये तीसरी बार का हाई है चौंतीस सात सौ अड़तालीस। पांचवी बार जो है उसका है चौंतीस सात सौ अस्सी और इस बार का हाई है चौंतीस आठ सौ तीन। तो ये पांचवी बार में आपका अप ट्रेंड ट्रिगर हो गया। उसके बाद एक करेक्शन आया जो कि आपको चौंतीस छह सौ चौवन तक लेकर गया। अगर आप यहाँ देखें तो आर थ्री जो है आपका चौंतीस छह सौ चौरासी के आसपास है। तो यहाँ तक आप जब करेक्ट हुए तो फिर इस बार पे आपको बहुत बढ़िया बड़ी हरी बार पे एंट्री मिल सकती थी। इसके नीचे आप एक स्टॉप रख सकते थे। मुद्दे की बात यह है कि यहाँ पे आपको एक अपसाइड का इंडिकेशन मिला, नीचे आए, यहाँ पे आपको बाय का इंडिकेशन मिला और फिर आप इसको ऊपर की तरफ राइड कर सकते थे। तो हमने देखा पच्चीस और चौबीस दोनों दिनों पे ये मेथडोलॉजी काम करी है। अब हम देखते हैं रिवर्सल ट्रेड। उससे पहले तेईस तारीख को आप गैप अप करें और यहाँ पे आर थ्री है आपका चौंतीस नौ सौ तेरह। आपने गैप अप किया, ये गैप अप का हाई जो है वो है चौंतीस नौ सौ उनतीस। तो ये इमीडिएटली आपका एस आर थ्री जो है ऊपर से रिजेक्ट होना शुरू हो गया और यहाँ से अगर आप शॉर्ट करते तो आपको बहुत बढ़िया चौंतीस छः सौ बाईस के लेवल तक मिल गए थे। ठीक है तो इस तरह से ये रिवर्सल ट्रेड यूज़ किया जाता है। उससे पहले दिन अगर आप जाएँ तो ये दिन था 22 तारीख को तो 22 तारीख को आपका आर थ्री था पैंतीस एक सौ अड़तीस। आप ऊपर गए और ऊपर जाके जो आपका ये हाईएस्ट लेवल है, ये पैंतीस दो सौ बहत्तर था। ठीक है? तो यहाँ पे आप आर फोर है पैंतीस चार सौ पाँच। तो पैंतीस दो सौ बहत्तर तक गए तो मतलब आपने आर थ्री क्रॉस किया, आर फोर क्रॉस नहीं किया, आर थ्री है पैंतीस एक सौ अड़तीस। तो जैसे ही हम यहाँ पे पैंतीस एक सौ अड़तीस के नीचे आए तो आपको फिर से ये रिवर्सल ट्रेड मिल गया और यहाँ पे आप नीचे तक आ गए। यहाँ पे अपसाइड के इंडिकेशन से पहले ही मार्केट जो है फेल हो गई। तो आपको पिछले चार दिनों के मैंने एग्जाम्पल दिए और आप पीछे जाके खुद चेक कर सकते हैं कि इसकी क्या परफॉर्मेंस है। देखें, हर चीज जो है उसकी परफॉर्मेंस पिचहत्तर परसेंट माननी चाहिए, पच्चीस परसेंट आपका स्टॉप लॉस लगेगा। बट इस तरह की ऑब्जेक्टिव और क्लियर मेथडोलॉजी अगर आपके पास हो तो आपकी लाइफ काफी आसान हो जाती है। तो होपफुली आपको ये टेक्निक और ये सिस्टम समझ में आया होगा। फिलहाल के लिए इतना ही। Take care, have a good weekend और हर चीज को बैक टेस्ट करके संभल कर कम वॉल्यूम से शुरू करें, उसके बाद अपना वॉल्यूम बढ़ाएं।